आपकी लाइब परफेक्ट हो और उसके बाद आपको पता चले ये जो सब था ये सब को जूट था आज मैं आपको ऐसी एक कहानी सुनाने वाला हूँ आज की मुवी का नाम है ड्रीम लोवर है 1993 की हॉलिवड मुवी है ये एक बहुत ही सही थ्रिलर है तो चले ये शुरू करते हैं मुवी स्टार्ट होती है और मुवी का मैन का एक्टर रे हमें दिखाय जाता है ये एक कोट्रों में आया हुआ है आज इसका डिवोस होने वाला है रे ने अपना लॉयर ने लाया होता जब जजज उससे पुछता है कि तुम्हारा लॉयर का है वो कहता है कि मैंने उसे फायर कर दिया है मुझे मेरी वाइफ को उसे जो सब चाहिए वो सब दे देना है उसे हाँ फाइट नहीं करना है इसकी wife ने उस पर cheat किया था, इसे वज़े से उसने उससे अब तलाख ले लिया है तलाख हो जाने के बाद ये एक ही bench बार दोनों बेटे हुए होते हैं एक दुसरे से कह रहे होते है कि कितना प्यार वो एक दुसरे से करते थे रे की wife ने उससे पर cheat किया था यह हम यहाँ पता चलता है रे कुछ से में आकर उसने अपनी wife को slap किया था इसकी wife उसे कहकर जाती है कि तुम बहुत ही अच्छे आदमी हो तुम जैसा आदमी मुझे फिर से मिलना यह बहुत ही difficult होगा रे कहता है कि अच्छी तरीके से तुम ट्राय करना रे इसके बाद उसके friends के साथ party में दिखता है इसके जे friends है कि उसका तलाख हो गया है इसके एक celebration कर रहे होते है यह उससे बता रहे होते है कि बहुत सारी औरते वहाँ है अब तुम dating कर सकते हो और बहुत सारे मज़े तुम कर सकते हो यहाँ इसके friend Norman, Larry और उसकी wife होते है next scene में हम दिखता है कि Norman Ray के पास आया हुआ है उससे वो पैसो के लिए पूछ रहा है Norman जोता है हमें से कुछन को scam करता लेता है इस बार भी उसे 20,000 डॉलर्स के जरूरत होती है Ray उससे कहता है कि मैं तुम्हें एक भी पैसा नहीं दे सकता हम दोनों में friendship है यह friendship पैसो की वज़े से तूट सकती है इसलिए मैं तुम्हें पैसा नहीं देने चाता Norman बहुत ही insist करता है उसके बार वो 10,000 डॉलर्स के देने के लिए मान जाता है Norman जाते जाते कहता है कि जिन लड़कियों से में तुम्हें मिलवाता हूँ उन्हें लगता है कि तुम बहुत ही नीडी हो Ray को इस पर गुसा आ जाता है उससे थोड़ा सा भी ने लगता कि वो नेडी हो सकता है या अब Norman को कहता है कि अब मुझे लड़कियों से मिलवाना तुम बन करो मैं अपने हाँ किसी लड़की को ढूंड सकता हूँ Norman Ray को एक पार्टी में इन्वैट करकर चला जाता है यह जो पार्टी होती है यह आर्ट गैलरी में होती है या बहुत सारे पायर्स और सेलेस भी आये होए होती है अब इस पार्टी में Norman एक लड़की से इसे इंट्रिउस नहीं करा था तो Larry करवाता है जब इस लड़की से बात कर रहा होता है तो यह बहुत ही क्लिंगी होती है Ray को इसकी पसनलिटी पसंद नहीं आती और उसे वहाँ से निकल ना होता है जब वो जाने के लिए टर्ण होता है तो Lina से टकरा जाता है Lina इस पर बहुत ही चिड़ती है और इसे कुछ भी भरा बुरा कहे कर चली जाती है उसके बाद हमें दिखता है कि थोड़े दिन गुजर जाते है एक दिन रे सुपर मारकेट में होता है वो कोछ चीजे खरीद रहा होता है तब लीना उसे फिर से दिखती है लीना इससे पहचान जाती है पर वो बहुत ही घटी आदमी था मुझे उस आदमी से बचाने के लिए थैंक्यू यह एकर वो आगे चली जाती है रे को लीना अच्छी लग थी और उससे और कुछ बाते हो करना चाता है यह जल्दी जल्दी अपने सब सामान ले लेता है दुसरे काउंटर खाली होते है पर भी लीना जिस काउंटर पर होती उससे काउंटर वो आ जाता है इनने उन्हें क्या कै शॉपिंग की है यह वो डिस्कस कर लेते है और इसके बाद रे उससे कौफी के लिए मनाता है लीना कहती है कि मैं अभी हंगरी हूँ यानि कि अभी उन्हें डिनर करना चाहिए यह उसे इंडारिकली वो कह रहे होती है इसके बाद यह होड़ल में आ गए है यह हमें दिखता है यहाँ पर लीना रे से कह रहे होती है कि किस तरह से वो न्यूयोक से यहाँ आ चुकी है उसका जो जॉप था यह घटिया था और वहाँ कुछ प्रॉलम्स हो गई थी रे फिर से कहता है कि मैंने यह कभी नहीं किया है सुपर मार्केट से किसी लड़की को डेट पर पूछना लीना इस पर थोड़ी से हस देती है यह फिर थोड़ी बाती करते है और फिर लीना कहती है किसी को जानना उनके बहुत सारे नियंस निकाने जैसा होता है ख़ी भी तुम एक आत्मी को पूरी तरह से नहीं जान पाते है जब इनका डिनर खताब हो जाता है तब भी घर जाने लगजाते है रे लीना को उसके डोर तो छोड़ने के लिए आता है उसे कहता है कि क्या सिर्फ 5 मिनिट के लिए में उपर आ सकता हो लीना कहती है कि नहीं 5 मिनिट में तुम नहीं जाओगे यह कहकर वो तरवाज़ बन कर लेती है नेक्स दिन रे अपने फ्रेंड को लगा कर लीना का फोन नेमर निकालने के कोशिश्च करता है उसका फ्रेंड उसे कहता है किसी को भी उसके बारे में पता नहीं है जिस पार्टी में वो थी उस पार्टी में कोई भी इसका फ्रेंड नहीं है रे को सिर्फ एक coincidence लगता है और इसे ignore कर देता है रे रात में फिर लीना के घर के पास आ जाता है लीना का वो wait कर रहाता है लीना जब घर आ रहे होती है तब एक आदमी के साथ होती है उसे वजाते वग किस करती है और फिर घर अंदर आ जाती है रे बिल्लिंग के नीचे आता है यहाँ बजस होते है यानि कि बिल्लिंग में जो सब लोग रह रहे है इन्हें contact कर सकता है अगर इन्हों permission दी तब यह door खुलेगा यह अलग-अलग apartment में contact करता है और फिर लीना का ही आवाज वसे सुनाई देता है वो कहता है कि तुमसे में contact कर पाओ इसका मेरे पास कोभी way नहीं था मैंने try किया पर मुझे तुम्हार नंबर वेगरा कुछ भी मिलने पाया इसलिए मैं इस तरह से तुमसे मिल रहा हूँ वो कहता है कि क्या हम कभी dinner के लिए किसी coffee के लिए बाहर जा सकते है उसे फिर से date के लिए वो पूछ रहा होता है पर लिना अब door open कर देती है रे जब लिना के apartment में आता है तो उसे वो wait करने के लिए बोलती है ये shower में होती है ये जब फिर से वापस आती है तो रे सीधे point पर आता है वो कहता है कि मैं बाहर ही खड़ा था तुम जब यहाँ आये तो तुम्हारे साथ एक आत्मी था वो कौन था ये कहती है कि वो सिर्फ एक friend था और वो gay है यानि कि इससे कोई भी वरी करने के ज़रूरत नहीं है लीना जो होती है अब इससे सही से बात नहीं करी हूँ थी जिस तरीके से वो कल बात कर रही थी अब वो ज़रा ज़्यादा सीरियस है रे को अब ये बहुत ही अजीब लगता है और कहता है कुछ तो बदल चुका है आज क्या हुआ है रे बोलता है कि प्रॉलम क्या है ये कहती है कि मैं तुम्हें बहुत ही पसंद करने लग गई हूँ रे फिर इसके पास जाता है उससे कहता है कि ये प्रॉलम नहीं है इसके बाद ये दोनों इंटिमेट हो जाते हैं ये दोनों फिर बेट पर होते हैं तो लीना अपनी स्टोरी सुनाती है ये गही थी कि मैं जब छोटी थी तो मेरी मदर मुझे बहुत ही मारा करती थी मेरे फादर सिर्फ इसे देखते रहते थे कुछ भी उन्होंने नहीं किया था ये फैमिले में बहुत ही अब्भ्यूज हुई थी ये फिर रे को कहती है कि मैं सिर्फ प्रिटी हो इसलिए सब को लगता है कि उन्हें मुझे पा लेना है मैं भी सब लोगों की तरह ही हूँ मैं भी एक स्कुरूड़ अब इंसान हूँ रे कहता है कि मैं वैसा नहीं हूँ तुम जैसी हो as a whole मैं तुमें accept करता हूँ इसके बाद बहुत सारा टाइम गुज़र चुका है और टैरेक लिए हमें लीना और रे की दोनों की शादी है ये हमें दिखाई पड़ता है इस शादी में रे बहुत ही खुश होता है उसका फ्रेंड वेगरा उसे congratulations करता है उसका फ्रेंड Norman भी लीना की बहुत ही तारीफ करता है जब लीना और रे इस पार्टी में अकेले होते है तब रे के father और mother को देखते है इन दोनों की शादी में बहुत साल हो चुके अब इन में प्यार बच्चा नहीं लीना उसे कहती है इस तरह से couple हम कभी भी नहीं बनेंगे इसके बाद और भी time गुज़ा जाता है और लीना को बच्चा हो गया है यह हमें पता चलता है नेकसिन में लीना और रे बाहर खाना खाने के लिए आयो होते है तब इएक ओरत उसके पास आजाती है उसे हो CC पुकारती है लीना कहती है कि मैं CC नहीं हूँ उसका नाम वो उसे पता थी है इस ओरत को बहुती अलग लगता है उसे वो माफ़े मांग कर वहाँ से चले जाती है लिना रे से कहीती है कि बहुत पार मेरे साथ होता है हर बार लोग मुझे से सीशी पुकारती है मेरी तरह कोई दिखती है और इसका नाम सीशी है अब इमें दिखता है कि और भी time गज़र चुका है इनका चुबच्चा है यह और भी बढ़ा हो चुका है रे एक दिन अपने काम से व्वापस आता है तो Nina किसी से बात करी होती है इसकी voice बहुत ही selective होती है तो इसे लगता है किसे आदमी से बात करी होगी रे जब इससे पुछता है तो यह कही थी कि यह मेरी फ्रेंड थी इसे में बात करी थी रे फिर यहाँ इससे कुछ भी ने बोलता और अपने फ्रेंड के साथ हमें बार में दिखाय गया है अपने फ्रेंड को घह रहा होता है इसका चक्कर चल रहा होगा उसका फ्रेंड कहता है कि तुम जादा पैरनोइड हो रहे हो ऐसे कुछ भी सोचने कि तुम्हें जरूरत नहीं है रे इस चीज़ को छोड़ने के लिए रेड़ी नहीं होता उसका फ्रेंड फिर उसे समझाता है कि अगर तुम्हें इतना ही लग रहा होगा तो कुछ हो सकता है ये जो हमें senses दिये गए है ये हमारे six senses के तरह ही होते है इसके बात हमें दिखता है कि रे एक meeting में आया हुआ है यहाँ एक औरत है जिससे हो हमेशा phone पर बात करता था अज पहली बार वो इसे पसेनली मिला है यह दोनों बात करने लग जाते तब इससे पता चलता है कि यह जो आरत है यह भी लीना के ही यूनियोंट सिटेज से पड़ी थी रे कहता है कि क्या तुम उसे जानती हो यह कहती है कि वो दिन बहुत ही अलग थे मेरे बहुत ही कम फ्रेंश थे और इसके बाद जो मेरे फ्रेंश के साथ कॉंटेक है वो भी मैंने लूज कर दिया है वो कहती है कि हमारे फ्रेंशिपल हार अटेक से स्टेज पर मर गए थे यही एक बड़ा इंसेडन मुझे याद है यह जो मीटिंग होती है यह सक्सिसफुल खतम हो जाती है यह एक बड़ा कॉंट्रेक्ट रे को मिला होता है तो रे बहुत ही खुश होता है रे घर पर आता है लीना के साथ डिनर कर रहा होता है लीना से कहता है तुमारे एक फ्रेंड मुझे मिली थी लिना कहती है कि मैं उसे नहीं जानती रे फिर प्रिंसिपल का नाम लेता है वो कहता है कि क्या तुम उसे जानती थी लिना कहता है कि हाँ वो मेरे क्लास में था यह कहता है कि उसके साथ जुआ यह बहुत ही बुरा हुआ लिना भी इसके लिए आगरी करती है यहां रे को पता जल जाता है कि लीना ने जो University उसकी बताई थी ये गलत थी रे को अब शख होने लग जाता है तो लीना के वो पस चेक करता है इस पस में उसे hotels की carls मिलते है लीना जब इसे पकड़ लेती है तो रह गता है यह पैसे लाना भूल गए था मुझे पैसे निकालने पड़ेंगे तब तक के लिए मुझे कुछ पैसे चाहिए रे फिर Lina का जो होम टाउन है ये पता कर लेता है और वहाँ पहुच पहुच जाता है Lina की फोटो सब लोगों को दिखाता है यानि कि कीसी ना किसी को तो पता होगा कि लिना कौन थी ये फिर जब एक आदमी के पास आजाता है तो वो इससे जानता है ये पहले इसका बॉर्फरेंड होगा करता था ये रे पर हसने लग जाता है वो कहता है कि लिना मुझे हमेशा बताए था कि वो किसी रिच आदमी से शादी करना चाती है लिना उसके साथ कुछ भी कर सकती है ये उसे वोन करता है रे कहता है क्या इसके मदर और फादर के बारे में तुमें कुछ पता है ये कहता है कि उसके फादर और मदर से तो ये शादी के पहले मिलना चाहिए था इनका पता ये उसे दे देता है रे फिर लीना की मदर फादर के यहाँ पहुचता है लीना की मदर इससे देखकर बहुत ही खुश होती है यह कहीती है कि किया अब तुम तुम तुमारे असाइन्मेंट से रिलियर हो चुके हो रे को कुछ समझ में नहीं आता एक्चुल में लीना ने अपने फादर और मदर को बताया होता है कि रे सियाय में है इसलिए वो उनसे मिल नहीं पाती रे जब यहाँ पहुचता है तो लीना की परवीरिश कितनी अच्छी हुए है यह सब वो देखता है इसके मदर और फादर दोनों बहुत ही स्वीट होते है रे फिर लीना को उसके फादर और मदर को अपने घर लेकर आता है लीना जब इससे देखती है तो बहुत ही सप्राइस्ट होती है लीना की जो सब अच्छी स्टोरिस थी इसके मदर और फादर इससे कहती है जब मदर फादर चले जाते है तो फिर ये लिना को confront करता है वो कहता है तुमने मुझे क्यों नहीं बता है तुमने मुझे जूट क्यों बोला ये तुमने क्यों किया था तुमारी family तो बहुत ही sweet है ये कभी भी तुम्हें abuse नहीं कर सकते है लिना कहती है कि family में अलग-अलग तरह के abuse होते है इससे क्या फरक पड़ता है लिना का नाम लिना नहीं है तो CC था इसके बारे में वो उससे confront करता है लिना कहती है जिस town में मैं रह रही थी अगर मैं वहार रही थी तो मैं वहाँ stuck हो जाती मेरे boyfriend से तुम मिले उसके शादी मेरी शादी हो जाती मेरे life पूरी बरबाद हो जाती तो इसलिए मैंने यह सब decision लिये थी मैं नियॉयॉक चली गए अपने आपको मैंने reinvent किया है रेका जब गुस्ता शान्त हो जाता है तो यह दोनों intimate हो जाते है बेड पर यह से कहती है कि अब हमारे बीच में और भी कोई secret नहीं है इसके बाद और भी कुछ साल गोज़र जाते है और इनको और एक बच्चा हो जाता है इसके बाद इनकी life हमें दिखाए जाती है अपने friends के साथ hangout करते है जिस तरह से इनका पहले routine था यही चलता रहता है एक दिन रे अपनी बच्ची को सुलाता है और हाल में आता है तो लिना किसी से बात करी हुती है प्रियमोंस में जिस तरह से बात करी थी इसी तरह से वो बात करी है तो फिर से इसकी फ्रेंड ही थी ऐसे गहती है अब रहे इससे डिस्टर्ब हो जाता है उसे कनफरंड करता है उसकी पर्सों लेकर आता है और सब जीजे भाह से निकलता है यहाँ एक होटेल का सामान इसे मिलता है यह उसे कोजि बता नहीं रही होती है लीना फिर उट जाती है, वो कहती है कि अगर तुम्हें करना है, तो मेरे फ्रेंड से तुम बात कर सकते हो वो जबरदस्ती एक कॉल लगा लेती है, और रेज जब ये कॉल उठाता है, तो ये वोईस मशीन पर चला जाता है रेज एक दिन ऐफिस आता है, तो उसकी सेकरेटरी ने छोटी लिए होती है, इसके जगह पर एक नई सेकरेटरी आई होती है, ये टेंपरेरी होती है Ray Ray जब इस देखता है तो इसे पर पहचान लेता है इससे कहता है कि मेरी शादी पर तुम थी तुम लिना की friend हो ना एक्च्छल में लिना ने इसे hire किया था शादी में इसकी friend कोई देखनी चाहिए इसलिए इसने उसे hire किया था रे जब इसे इसके बारे में पुछता है, तो ये हा कहती है, ये कहती है कि मैंने बहुत सारी चीज़े फेक की थी, हम एक दूसरे से मिले थे, ये भी प्लान ही था, मैंने तुम्हें चूस किया था, मैंने तुम्हें एक पार्टे में देखा था, तुम तब मैरिड थे, तब थोड़ी दिन बाद मुझे पता जला कि तुम्हारा डिवास हो चुका है तब मैंने डिसाइड किया कि मैं तुमसे मीलूंगी। जो सब हमारे बीच में हुआ था, ये सब मेरा ही ब्लाइन था। शादी में भी, as a friend, मैंने उसे hire किया था। रेको को समझ मेंने आता, लीना कहती है कि मुझे तुम चाहिए थे, इसलिए मैंने ये सब किया था। तुम सब लोग एक दुसरे के लिए pretend ही तो करते रहते हैं, हम as a actual person दुसरे को कभी मालूम नहीं होने देते। तुम्हें क्या बसाने, क्या नहीं, ये सब चीजे मुझे पहले से मालूम थी। तुम्हें लगता होगा कि ये गलत है, पर ये सब मैंने तुमारे लिए ही किया था। रे कहता है कि हर बार मैं तुम पर बिलिव करता हो, और यहां जूटी निकलता है। मेरा हार्ट तुमारे लिए हमें ओपन करता हो हमेशा तुम मुझे धोका ही देती हो लिना कहती है कि यही तो प्यार होता है तुम किसी से प्यार करते हो और उसके बाद उनका जो सब फॉल्ट होता है अगर तुम disappointed भी हो गए तुम इसके बाद भी तुम उससे प्यार ही करते हो अपना सब कुछ एक दूसरे को दे देना यह सही प्यार होता है इसके बाद हमें दिखता है कि रे अपने ओफिस में है लिना का जो credit card बेल होता है यह गल्दी से उसके ओफिस में आ चाता है उसकी secretary यह check करती है रे कहता है कि इसे तुम pay कर दो secretary बोलती है कि तुमें इसे एक बार check कर लेना चाहिए रे जब देखता है तो इसमें hotels के check in check out के बहुत सारे details होते है यहां बहुत बार वो एक होटेल में गई होती है रे लिना को call करने कोशिश करता है पर लग नहीं पाता यह गुस्ते में घर आ जाता है रे फिर घर में receive ढूनने लग जाता है यह पूछती है कि तुम यह क्या कर रहे हो रे कहता है कि तुम हमेशा hotel में जाती रहती हो उसके receive में ढून रहा हो लिना कहती है मैंने उसे fake दिया है रे कहता है कि किसके साथ तुम थी वो बहुती चिड़ गया होता है लिना उसे और भी चिड़ाने के लिए कहती है क्या तुम मालूम नहीं है तुम्हारी जान पहचान का कोई है मेरी friend का नाम लेकर मैं उससे बाते कर दे रहती थी रे इस आदमी को जानता है पर वहाँ पुलिस भी होती है रे आउट आप कंट्रोल हो जाता है तो पुलिस उसे अरेस्ट कर लेती है इसे डारेक्ली mental hospital में रख देते है लिना ने pretend किया होता है कि रे ने उसे बहुत ही मारा है अपने पूरे face पर इसने जख्खम कर दी होती है mental hospital में रिना फिर रे से मिलने के लिए आती है कोर्ट में हीरिंग होने वाले होती है इसके बारे में उसे कहती है यह बोलती है कि हीरिंग कैसी भी जाए फिर भी तुम याद रखना कि मैं तुम से बहुत ही प्यार करती हूँ रे कहती है कि तुम एक psychopath हो गयती है कि psychopath भी लोगों से प्यार कर सकते है या अब जो भी होगा इसके लिए ready हो रही होती है यानि कि अगर इसके खिलाफ हीरिंग होगे तो रे से फिर से इस शादी में हो जा सकती है जब हीरिंग स्टार्ट होती है तो सब सबुच जज को दिखा जाते है इसमें दिया गया होता है कि रे हमेशा से लिना को मारता था रे इस पर disturb होता है वो कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं था लिना की थरपिस्ट वह होता है वो बोलता है कि यह हमेशा इसके बॉड़ी पर प्रूजेस थे जब में इससे पूछता था तो वो बोल दी थी इसके पती नहीं से दिये है यह कोड में यह भी बेच करते है कि इसकी जो एक्स वाइफ थी इसको भी इसने मारा था रे वायलेंट है इसी वज़े से इसे मेंटल असायलन में ही एक-दो साल रहना चाहिए यह जज को बता रहे होते है जज फिर रे को एक चांस देता है उससे क्या बोलना है यह बोलने के लिए रे सब को जब बताता है तो इसका उसके पास कोई भी प्रूफ नहीं होता होटेल्स की जो रिसिप्ट थी यह भी चल गई थी और जो होटेल्स की सब लोग है यह लिना को नहीं बहचान दे लिना की जो फ्रेंड जिससे वो फोन पर बाती करते रहे थी यह भी फेक उसने इस कॉर्टर में लाई होई होती है इससे विक्षन पूछे जाते है और लिना की स्टोरी जो होती है यह पूरी तरीकी से सच है इन सब को यही लगता है अब इस हीरिंग में रे को मेंडल असाइलम में बेजना है यह फिक्स हो जाता है जब वे हॉस्पिटल में होता है तो इससे बहुत सारे गोलिया देकर हमेशा सिडेटेड रखते है यहा उसका एक फ्रेंड बन जाता है रे को फिर आईड़ा आता है उसके फ्रेंड की मदद वो लेने वाला होता है जो सब इसे गोलिया दे जाती है यह अपने फ्रेंड को दे देता है यह फिर एक कॉल लगाता है इसके फ्रेंड की जो वाइफ थी इसे इसने कॉल लगा होता है ये रे की भी अच्छी फ्रेंड होती है जब ये इसे मिलने के लिए आती है तो ये बाहर आ जाते है रे कहता है कि लिना का चक्कर मेरे फ्रेंड के साथ चल रहा था ये कौन था ये मुझे पता नहीं है उसकी फ्रेंड की वाइफ उसे कहती है कि मेरा ही पती था जिसके साथ इसका अफेर चल रहा होगा मैंने मेरे हस्बन के पास एक अलग प्रॉपर्टी की पेपर्स देखे थे लिना और उसका हस्बन ये तलाग हो जाने के बाद बहुत सारे पैसुने मिलने वाले होते है तो इसके बाद वो वहाँ जाकर रहने वाले होते है रे फिर अपने फ्रेंड से एक मदद मांगता है वो उसे लिना को कॉल करने के लिए कहता है वो लिना को कहती है कि प्लान में कुछ लूप होल है ऐसा रे कह रहाता रे को लिना से मिलना है ये लिना को वो call करकर बता देती है राद में रे अपने फ्रेंड को कहता है ये मैं hundred dollars देने वाला हूँ जब मैं तुम्हें कहूँगा तुम्हें कुछ काम करना है नेक्स दिन रे लिना से मिलने के लिए आता है जो हॉस्पिटल का जो स्टाफ होता है ये लीना को उसके पास भी जाने देता है उन्हें लगता है कि pray बहुत ही सिरिटेड है ये लीना को कुछ भी करने पाएगा जब इस दोनों भाब आता है तो हॉस्पिटल का एक स्टाफ इनकी पीछे हिता है इन पर नज़र रख रहा होता है रे का फ्रेंड फिर उसके पीछे आता है और इसे तंग करने लग जाता है यह उस्पिटल का गार्ड इसके फ्रेंड का पीछा करते करते इसके पीछे भागने लग जाता है रे और लीना बहुत ही आगया जाते है रे फिर लीना से कहता है कि बहुत ही अच्छा तुम्हारा प्लान था तुम्हारे प्लान में एक fault है तुम यहां नहीं आती पर तुमने यह जो सब मेरे साथ किया है यह तुम फिर से वापस करना चाती हो तुम्हारा जो full proof प्लान है इसमें loophole कैसा हो सकता है इस curiosity से तुम यहा करना है यह दोनों जब किस कर लेते हैं तो कहता है तुम्हारा प्लान बहुत ही सही था पर तुमने जो last चाल चली है यह गलत चली थी मैं अब mental hospital में हूँ अगर मैं पागल हूँ तो मैं जो भी सब action लोंगा इसमें मैं accountant नहीं रोंगा मैं अगर तुम्हें यहां मार देता ह तो लीगल ही मुझे पर कोई भी case नहीं होगा एक दिर साल में यहां से मैं बहुत ही अच्छी थी इनके मदर के बारे में कोई भी गलत चीज़े इन्हें उससे नहीं बताने एक positive और अच्छी परवरिश इन्हें हो देना चाता है अगर हम रे के बारे में सोचे तो beauty को ही हम परसन वो लीना को चाता है पर जब लीना ने उसे सब कुछ सच बता दिया था पर फिर भी उसने उसे chance दिया था रे लीना से बहुत ही पैर करता था इसलिए वह उससे फज़ा दि रही और यह फस्तरा मुवी के लास्ट में उसके जेडरन उसके साथ है तो उसकी family उसे मिल लीना से बदला लेने के बाद यह hospital से भी बाहर आ चुका है उसे जो family चाहिए थी यह family भी उसे मिल चुकी है इसकी बच्चे ही अब इसकी family है इनको अब वो अच्छी एक परवेरिश देना चाता है यह यह movie end हो जाती है अगर आप को वीडियो चलागा तो प्लीज इसे like औ आप को अब प्लीज आता है एक और वो फ्लीज एक और आप अब नए बाद देना जो थाहिए प्लीज और नसे जजए थापिए सब्सक्तर उसे पाड़ करणता है और और यह यहा है आप है यह यह जो पु committee